Good afternoon students, आपका फिर से स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है kunduclasses। आज मैं आपको क्लास नाइन्थ की बुक beehive का फर्स्ट लेसन पढ़ाऊंगा। इस लेसन में मेनली फोर कैरेक्टर्स हैं और इनका नाम है, जो फर्स्ट कैरेक्टर है उसका नाम है मार्जी, जो कि कहानी की मेन कैरेक्टर हैं। कहानी का दूसरा कैरेक्टर है टॉमी। कहानी का तीसरा कैरेक्टर है काउंटी इंस्पेक्टर और कहानी का चौथा कैरेक्टर है मिसेस जोन्स, जो कि मार्जी की मदर हैं। तो चलिए बिना देरी किए शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास। इससे पहले मैं इस कहानी के का ओवरव्यू और कैरेक्टर्स के बारे में एक वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ, तो ये वीडियो देखने से पहले प्लीज़ आप वो पहले वाली वीडियो देखिए ताकि आपको ये चैप्टर अच्छे से समझ में आए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी class. The fun they had. Before you read, the story we shall read is set in the future when books and schools as we know now them will perhaps not exist. जैसा कि मैंने बताया था पिछली वीडियो में भी, जो कहानी है वो फ्यूचर की है, जब बुक्स और स्कूल्स जैसे आज हम देखते हैं ना, ऐसे नहीं होंगे। How will children study then, तो फ्यूचर में बच्चे कैसे पढ़ेंगे? The diagram below may give you some ideas. तो नीचे देखिए एक डायग्राम दिया हुआ है, ये डायग्राम हमें बता सकता है कि किस तरीके से भविष्य में पढ़ाई होगी। जैसे लर्निंग थ्रू कंप्यूटर्स, आप भी आजकल देखते हैं कि बच्चे कंप्यूटर्स के थ्रू पढ़ रहे हैं। लॉकडाउन के पीरियड में वर्चुअल क्लासरूम्स होंगे, रोबोटिक और मैकेनिकल टीचर्स होंगे, बच्चों को पढ़ाएंगे फ्यूचर में। एंड मूविंग ई टेक्स्ट, आजकल जैसे हम बुक्स देखते हैं जिसपे जो लेटर्स प्रिंट होते हैं, फ्यूच-, इन फ्यूचर ऐसी बुक्स नहीं होंगी। फ्यूचर में जो है डिजिटल, डिजिटलाइजेशन हो रहा है, तो जो टेक्स्ट है वो मूव करेगा, वो फिक्स नहीं रहेगा। Margie even wrote about it that night in her diary. On the page headed 17th May 2157, she wrote, Today Tommy found a real book. तो जो मार्जी, मैंने बताया था कहानी की मेन कैरेक्टर है ये लड़की, इसने अपनी डायरी में लिखा, क्या लिखा? On the page headed 17th May 2157, today Tommy found a real book. आज टॉमी को एक रियल बुक मिली। It was a very old book. और वो उस बुक किताब के बारे में डायरी में लिखती है कि वो काफ़ी पुरानी किताब थी। Margie's grandfather once said that when he was a little boy, his Grandfather told him that there was a time when all stories were printed on paper. तो जो मार्जी याद करती है अपने दादाजी के बारे में कि एक बार उसके दादाजी ने उसको कहा था कि जब उसके दादाजी छोटे बच्चे थे तो एक समय ऐसा भी था जब सारी की सारी जो स्टोरीज़ हैं वो प्रिंट होती थी पेपर पे। दे टर्न द पेजेस, और जैसे you know pages को वो टर्न करते थे, which were yellow and crinkly, और वो जो बुक्स के जो पेजेस होते थे वो येलो होते थे और crinkly. And it was to read, it was awfully funny to read words that stood still instead of moving the way they were supposed to on a screen, you know. So you know Margie के दादाजी ने उसको बताया था मार्जी को कि बुक्स हुआ करती थी और प्रिंटेड you know paper पे चीज़ें प्रिंट होती थी, लेकिन you know और जो बुक्स हैं आपको पता है काफ़ी लॉन्ग टाइम के बाद बुक्स के जो पेजेस हैं वो येलो हो जाते हैं और क्रिंकली हो जाते हैं, क्रिंकली विद मैनी फोल्ड्स और लाइंस। आप जानते हो जब हम बुक्स को बार बार यूज़ करते हैं तो उन पर काफ़ी सारी फोल्डिंग्स वगैरह लाइंस वगैरह पड़ जाती हैं। और you know मार्जी को बड़ा you know funny लगता है कि भाई एक ऐसे टेक्स्ट को पढ़ना जो कि स्टिल हो। मार्जी को तो आदत है कैसे टेक्स्ट की जो मूव कर रहा हो स्क्रीन पे। And then when they turn back to the page before, it had the same word on it that it had had when they read, read it the first time. अभी हमारे बुक्स में जो हम बुक्स पढ़ते हैं, हमने जो पेज अभी पढ़ा उसको अगर हम पलट देते हैं और 10 मिनट बाद या 15 मिनट बाद उसको दोबारा खोल के देखते हैं तो उस पेज पर वही लेटर हमें मिलता है। ठीक है, हमारी बुक्स के अंदर जो हमारी बुक्स हैं उनके अंदर जो लेटर्स हैं वो प्रिंट होते हैं, वो मूव नहीं करते। लेकिन मार्जी जो कि फ्यूचर की स्टूडेंट है वो जो है डिजिटल बुक्स पढ़ती है जिसपे जो लेटर्स हैं वो क्या करते हैं, मूव करते हैं। Gee, said Tommy, what a waste. When you are through with the book, you just throw it away, I guess. Gee. Gee is an expression that is used for expressing surprise or pleasure. तो you know, Tommy को बड़ा अजीब लगता है, कहता है क्या वेस्ट है। When you are, uh, when you are through with the book, you just throw it away. भाई जब हम बुक किताब पढ़ लेंगे तो टॉमी का मानना है कि किताब में फिर दोबारा पढ़ने लायक कुछ रह नहीं जाता, तो किताब तो फेंकने लायक हो जाती है। Our television screen must have had million books on it and it's good for plenty more. और वो कहता है कि हमारा जो टेलीविज़न स्क्रीन है, जो टेली बुक्स हैं उनकी, उस पर you know हज़ारों किताबें हैं। I would not throw it away. और जो टेली बुक्स हैं उसमें आप जो आप you know e books हैं, आप एक बुक डाउनलोड करो, उसको पढ़ो, फिनिश करने के बाद आप नेक्स्ट बुक डाउनलोड कर सकते हो, पुराने वाले को डिलीट कर सकते हो। बट वो ये कहता है कि जो पुरानी जो नोटबुक्स हैं, जो बुक्स हैं, उस पर तो एक बार जो लेटर प्रिंट हो गया वो प्रिंट हो गया, एक बार पढ़ने के बाद टॉमी का मानना है कि वो बुक हमारे किसी काम की नहीं रहती। Same with mine, said Margie. She was 11 and hadn't seen as many telebooks as Tommy had. अब जो मार्जी है वो ग्यारह साल की है और उसने इतनी टेलीबुक्स नहीं देखी हैं जितनी टेलीबुक्स टॉमी ने देखी हैं। He was thirteen. जो टॉमी है वो तेरह साल का लड़का है। She said where did you find it. तो वो you know जैसा कि इस फर्स्ट पैराग्राफ में मैंने बताया था कि मार्जी अपनी डायरी में लिखती है कि today Tommy find a real book. So वो टॉमी से पूछती है कि आपको ये किताब कहाँ से मिली। टॉमी आंसर करता है in my house. He pointed without looking because he was busy reading. जो टॉमी है वो पढ़ने में थोड़ा बिजी है और वो बिना ऊपर मार्जी की तरफ देख के बोलता है in the attic. Attic is a space just below the roof, just as a used as a store room. तो जिसको हम हिंदी में टांड वगैरह बोलते हैं। सो एटिक एक जगह है जिसको as a store room generally लोग यूज़ करते हैं। व्हाट्स इट अबाउट? तो मार्जी पूछती है जो किताब है किताब किसके बारे में है? So Tom replied it is about school. Margie was scornful. School? What's there to write about school? I hate school. तो जो मार्जी है वो स्कूल का नाम लेते ही यू नो उसके चेहरे के एक्सप्रेशन चेंज हो जाते हैं। She hated school. What's there to write about school? Margie का मानना है कि स्कूल के बारे में क्या लिखेंगे, you know I hate school. Margie always hated school but now she hated it more than ever. Margie को स्कूल जाना कभी से अच्छा नहीं लगता था, लेकिन अब तो वो पहले से भी ज़्यादा नफरत करती है। The mechanical teacher had been giving, क्यों करती है? Because the mechanical teacher had been giving her test after test in geography and she had been doing worse and worse until her mother had shaken her head sorrowfully. अब जो यू नो उसका मैकेनिकल टीचर है वो यू नो मार्जी को टेस्ट के टेस्ट के बाद टेस्ट, मतलब ज्योग्राफी में टेस्ट के बाद टेस्ट दिए जा रहा है और वो हर टेस्ट में गंदा परफॉर्म कर रही है। और लास्ट उसकी जो मदर है वो उसका सिर आ के हिलाती है बड़ी पेन में and sent for the county inspector, और उसको यू नो काउंटी इंस्पेक्टर को बुलावा भेजती है। काउंटी इंस्पेक्टर मैंने आपको बताया था, he was a round little man, एक मोटा सा गोल मटोल सा आदमी है, with a red face and a whole box of tools with dials and wires. So ये जो है इसको घर बुलाया जाता है ताकि ये यू नो चेक करे। He smiled at Margie and gave her an apple. जैसे ही काउंटी इंस्पेक्टर आता है वो मार्जी को, को देख के मुस्कुराता है और उसको एक एप्पल देता है। Then took the teacher apart, और जो उसका मैकेनिकल टीचर होता है, रोबोटिक टीचर जो होता है, उसको वो अलग ले लेता है। Margie had hoped he would not know how to put it together again. Margie को शायद थोड़े मन में उम्मीद जग रही है कि अब काउंटी इंस्पेक्टर से शायद मेरा जो टीचर है वो ठीक नहीं होगा। But he knew how all right and after an hour so there it was again. लेकिन मैकेनिक है वो काउंटी इंस्पेक्टर, उसने तुरंत उसको एक घंटे के आसपास ठीक कर दिया।
Large and black and ugly, with a big screen on which all the lessons were shown and the questions were asked. तो इसने एक तरीके से ठीक कर दिया है वो, जिस पर बड़े बड़े लेटर्स आ रहे हैं, क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। That wasn't so bad. The part the part Margie hated most was the slot where she had to put homework. जो मार्जी को सबसे ज़्यादा जिस बात से नफरत है वो उस स्लॉट से नफरत है जहाँ पर उसको अपना होमवर्क डालना पड़ता है, अपने टेस्ट पेपर्स डालने पड़ते हैं जिस स्लॉट के अंदर। She always had to write them out in a punch code. वो जो आंसर्स वगैरह, जो होमवर्क है, टेस्ट पेपर है, उसको you know पंच कोड में लिखना होता है। They made her learn when she was six years old and the mechanical teacher calculated the marks in no time. और जैसे ही आप उसको you know पंच कोड की लैंग्वेज में आप अपने आंसर्स वगैरह डालते हो, अपना होमवर्क डालते हो, तो जो मैकेनिकल टीचर है मतलब बिना कोई टाइम वेस्ट किए तुरंत मार्क्स आपके शो कर देता है कि बच्चे ने इतना स्कोर किया है। The inspector had smiled after he was finished and patted Margie's head. और जो इंस्पेक्टर है वो स्माइल करता है जब उसका काम फिनिश हो जाता है और मार्जी के हेड पे पेट करता है, मारता है। He said to her mother, it's not little girl's fault. और उसकी मदर को कहते हैं आपकी बच्ची की गलती नहीं है Mrs Jones. I think the geography sector was geared a little too quick. So वो कहता है कि जो ज्योग्राफी सेक्टर था उस मैकेनिकल टीचर का वो you know थोड़ा सा तेज हो गया है। Those things happen sometimes. बोला ऐसा कई बार होता है। I have slowed it up to an average ten year level. और मैंने उसको क्या कर दिया है, टेन ईयर लेवल के हिसाब से उसको सेट कर दिया है, अब, अब वो तेज नहीं चलेगा। Actually the overall pattern of her progress is quite satisfactory. और वो काउंटी इंस्पेक्टर कहता है कि मा-, मार्जी की परफॉर्मेंस में कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसकी परफॉर्मेंस सेटिस्फैक्ट्री है। जो मार्जी की मदर है वो थोड़ी सी कंसर्न है अपने बच्चे की you know performance को लेकर। And he patted Margie's head again. और दोबारा से मार्जी के हेड पे पेट करता है वो। मार्जी वॉज डिसअपॉइंटेड। मार्जी को तो लग रहा था कि उसका मैकेनिकल टीचर ठीक नहीं होगा और उसको पढ़ाई से मुक्ति मिल जाएगी। As I told you she hated school. इसलिए उसको लग रहा था म-, मतलब मज़ा आने वाला, अब ये ठीक नहीं होगा। लेकिन you know अब मार्जी थोड़ा उदास हो जाती है क्योंकि जैसा उसने सोचा था वैसा नहीं हुआ। She had been hoping they would take the teacher away altogether. उसको उम्मीद थी कि टीचर को वो ले जाएगा अपने साथ। They had once taken Tommy's teacher away for nearly a month. और एक बार you know Tommy के टीचर को मैकेन जो काउंटी इंस्पेक्टर है वो ले गया था एक महीने के आसपास। Because the history sector had blanked out completely. क्योंकि जो हिस्ट्री सेक्टर था वो पूरे तरीके से ब्लैंक हो गया था उसका। So she said to Tommy, why would anyone write about school? So you know उसने टॉमी, मार्जी टॉमी से पूछती है कि कोई बंदा स्कूल के बारे में क्यों लिखेगा?
Tommy looked at her with very superior eyes because it's not our kind of school. Stupid. This is the old school, uh, old kind of school that they had hundreds and hundreds of years ago. तो टॉमी you know उसको देखता है, यार तेरे को इतना नहीं पता, हमारा जैसा स्कूल है ना, टॉमी बोलता है मार्जी को कि जैसा अभी अपना स्कूल है ना, इस टाइप का स्कूल नहीं होते थे पहले, स्टूपिड, ठीक है, पुराने टाइम के स्कूल होते थे, हाँ, hundreds and hundred years of years ago, बहुत साल पहले की बात वो कहता है। He added loftily, pronouncing the word carefully, centuries ago, वो कहता है सदियों शताब्दियों पहले की बात है, आज की बात नहीं है। Margie was hurt. Well, I don't know what kind of school they had all that time ago. तो मार्जी फिर क्वेश्चन पूछती है किस टाइप के स्कूल होते थे पहले। She read the book over his shoulder for a while, then said, और मार्जी ने you know थोड़े टाइम के लिए वो जो बुक थी जो मिली थी टॉमी को एटिक के अंदर, उसको थोड़ा पढ़ती है। Anyway they had a teacher, sure they had a teacher, but it was not a regular teacher, it was a man. So वो पढ़ने के बाद बोलती है उनकी उनका टीचर होता था। तो टॉमी कहता है क्यों नहीं भाई, sure they had a teacher, teacher तो होता था, लेकिन but it was not a regular teacher, it was a man. जैसे बोला हमारा टीचर होता है ना, मैकेनिकल टीचर, बोला ऐसा नहीं था, पहले जो टीचर होते थे वो मैन होता था। तो you know मार्जी सरप्राइज होती है, a man, how could a man be a teacher. तो मार्जी क्वेश्चन पूछती है भाई एक इंसान टीचर कैसे हो सकता है? Well he just told the boys and girls things and gave them homework and asked them questions. So Tommy कहता है भाई टीचर होता था, बच्चों को, बॉयज़ को, गर्ल्स को वो होमवर्क देता है और उनसे कुछ क्वेश्चन पूछता है। देन मार्जी पूछती है a man is not smart enough, बोले एक आदमी इतना स्मार्ट कैसे होता है? Then Tommy replied sure he is, क्यों नहीं होता है, my father knows as much as my teacher. Tommy कहता है मेरे पिताजी को भी उतना आती है, उतनी इन्फॉर्मेशन है, उतनी नॉलेज है जितनी मेरे मैकेनिकल टीचर को है। He knows almost as much, I betcha. Betcha होता है बेट लगाना। तो वो कहता है शर्त लगाओ मेरे पिताजी को भी उतना आता है जितना हमारे मैकेनिकल टीचर को आता है। Margie was not prepared to dispute. अब जैसा कि मैंने बताया टॉमी बड़ा है, उसको ज़्यादा नॉलेज है, तो मार्जी you know उसकी बात को कॉन्ट्राडिक्ट नहीं करती है, डिसएग्री नहीं करती है। She said I won't want a strange man in my house to teach me. बोला मैं एक अजनबी आदमी को अपने घर पे नहीं आने दूंगी पढ़ाने के लिए। Tommy screamed with laughter. Tommy बहुत जोर से हंसता है। You don't know much. बोला यार बेवकूफ़ लड़की मार्जी, तेरे को तो कुछ पता ही नहीं है। The teachers did not live in the house. बोला टीचर्स घर पे नहीं रहते थे।
They had a special building and all the kids went there. मतलब टीचरों की एक स्पेशल बिल्डिंग होती थी और सभी के सभी बच्चे उस स्पेशल बिल्डिंग में जाते थे। And all the kids learn the same thing. और वो बताता है मार्जी को कि सभी बच्चे सेम चीज़ सीखते थे। Sure if they were the the same age. और वो you know जो बच्चे आते थे सेम बिल्डिंग में उन सबकी एज भी सेम होती थी। Then मार्जी क्वेश्चन पूछती है, but but my mother says a teacher has to be adjusted to fit the mind of each boy and girl it teaches and that each kid has to be taught differently. कहती है लेकिन अब पहले इंसान होता था भाई, मेरी मम्मी तो कहती हैं कि भाई you know जो टीचर है, है ना, उसको माइंड एडजस्ट करना पड़ता है हर लड़के हर लड़की के हिसाब से, सबको पढ़ाने का तरीका अलग अलग होता है। Just the same they didn't do it that way then. If you don't like it you don't have to read the book. So you know मैंने जैसे बताया जो मार्जी है वो सिली सिली क्वेश्चन पूछती है, बच्चों बच्चों वाले क्वेश्चन पूछती है, और टॉमी को इस बात पर बड़ा गुस्सा आता है। तो टॉमी कहता है if you don't like it you don't have to read the book. अगर ठीक है तेरे को नहीं पसंद तो ये किताब मत पढ़। I didn't say I didn't like it. Margie कहती है मैंने कब कहा कि मुझे पसंद नहीं है। Margie said quickly she wanted to read about those funny schools. अब मार्जी का जो इंटरेस्ट है वो उस किताब में जाग रहा है। Now she wanted to she wanted to know more about those you know schools, funny schools. They were not even half finished when Margie's mother called. और इस तरीके से दोनों के बीच में, मार्जी और टॉमी के बीच में बात हो रही थी, जब ही जो है मार्जी की मदर बुला लेती हैं, Margie school. Margie looked up. Not yet mama. Now said Mrs Jones, and it's probably time for Tommy too. Margie said to Tommy, can I read the book some more with you after school? वो अब जो टॉमी की किताब है हमें पता है, तो वो टॉमी से मांग लेती है कि कुछ मैं पढ़ लूँ। Maybe he said nonchalantly. Nonchalantly होता है not showing much interest और एंथुजियाज्म। He walked away whistling. और जो टॉमी है वो ठीक है चलो पढ़ सकती है, और वो वहाँ से चला जाता है सीटी बजाता हुआ। The dusty old book tucked beneath his arm. Margie went into the school room. It was right next to her bedroom. और जो मार्जी है अब वो अपने स्कूल रूम में जाती है, जैसे कि उसकी मदर ने उसको बुलाया था, उसका स्कूल का टाइम हो गया है। और जो उसका स्कूल रूम है it was right next to her bedroom and the mechanical teacher was on and waiting for her. और जो मैकेनिकल टीचर है मार्जी का वो ऑन हो गया है और वो वेट कर रहा है मार्जी की। It was always on at the same time every day except Saturday and Sunday because her mother said little girls learn better if they learn at regular hours. और जो उसका जो मैकेनिकल टीचर है वो सेम टाइम पर मिलता है वहाँ पे सैटरडे संडे को छोड़कर। उसकी मदर का मानना है कि जो छोटी बच्चियाँ होती हैं वो अच्छे से सीखती हैं अगर वो रेगुलर आवर्स पर लर्न करती हैं। The screen was lit up. और you know जैसे कि मैकेनिकल टीचर बिल्कुल ऑन है, स्क्रीन लाइट लिट अप हो रखी है and said today's arithmetic lesson is on the addition of proper fractions. तो उस दिन जो मार्जी है वो किसके बारे में पढ़ने वाली है? अरिथमेटिक लेसन्स के बारे में, प्रॉपर फ्रैक्शंस के में। Please insert yesterday's homework in the proper slot. तो वो इंस्ट्रक्शन दे रहा है मार्जी को कि मार्जी जो है अपना कल का होमवर्क प्रॉपर स्लॉट में डाले। Margie did so with a sigh. Sigh होता है deep relief. Margie you know थके हारे मन से, वो थोड़ी उदासी से वो करती है ऐसा। She was thinking about the old school. तो मार्जी अब वो पुराने स्कूलों के बारे में सोच रही है। They had when her grandfather's grandfather was a little boy. सोचती है मेरे दादा के जो यू नो दादा थे जब वो बच्चे थे उस टाइम पर जो स्कूल्स होते हैं, मार्जी उनके बारे में सोच रही है। All the kids from the whole neighbourhood came. और वो सोच रही है कि भाई सभी पड़ोस के बच्चे यू नो जाते थे स्कूल में, laughing and shouting in the school yard, और स्कूल जा रहे हैं, हंस रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, sitting together in the school room, और सभी बच्चे जाके स्कूल रूम में बैठते हैं। Going home together at the end of the day, और जैसे ही उनका स्कूल फिनिश होता है सभी बच्चे इकट्ठे आते हैं अपने घर पे। They learn the same thing, और सभी बच्चे सेम चीज़ें वहाँ सीखते हैं स्कूल के अंदर। So they could help one another with the homework and talk about it. तो वो सोच रही है कि यू नो जब सेम चीज़ें सीख रहे हैं बच्चे तो वो एक दूसरे की हेल्प कर पा रहे हैं होमवर्क में और उस होमवर्क के बारे में डिस्कशन कर पा रहे हैं। And the teachers were people, और वो सोचती है कि भाई आज जैसे हमारे टीचर हैं मैकेनिकल टीचर, मतलब पुराने टाइम पर ऐसे टीचर नहीं होते थे। पुराने टाइम पर रियल जो लोग होते थे वो टीचर होते थे। द मैकेनिकल टीचर, मतलब इस तरीके से उसके दिमाग में थॉट चल रहे हैं, वो पुराने स्कूल में मतलब जो पुराने जो बच्चे हैं वो क्या मज़े करते थे पुराने स्कूल में, वो इस तरीके से सोच रही है। And the mechanical teacher was flashing on the screen, और जो मैकेनिकल टीचर है उसकी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है। When we add fractions half and one by four, इस तरीके से कुछ लिखा रहा है स्क्रीन पे। And still Margie was thinking about how the kids must have loved it in the old days. और मार्जी सोच रही है कि पुराने ज़माने तो बच्चे कितना मज़ा करते होंगे जब वो एक रियल स्कूल में जाते थे, बच्चों से मिलते थे, फ्रेंड्स बनते थे, साथ में होमवर्क करते थे, इंजॉय करते थे, चीखते थे, चिल्लाते थे। She was thinking about the fun they had, और वो उन सब मस्तियों के बारे में सोचती है जो पुराने बच्चे करते थे। So students, this is the story the fun they had by Isaac Asimov. Hopefully आपको ये पूरा चैप्टर मेरी इस वीडियो के थ्रू क्लियर हो जाएगा। आपको अगर वीडियो मेरी अच्छी लगे तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और इस मेरी वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर कीजिए। Thank you.